नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET upper primary Sanskrit pedagogy के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। CTET upper primary Sanskrit pedagogy series की ये प्रमुख आठवीं वीडियो है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा और पहले के सभी पार्ट्स के साथ साथ सीटेट अपर प्राइमरी और प्रीवियस ईयर प्राइमरी सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सोल्यूशन को देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, काव्य पाठनस्य विषये निम्नलिखितेषु किम कथनम समीचीन समीचीनम अस्ति, यानी कि काव्य पढ़ने के संदर्भ में, पोएट्री टीचिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ये हमसे पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। देखिए, काव्य मतलब कि कविता पढ़ने की बात की जा रही है। कविता बच्चों को आनंद के लिए बताया जा बताया जाता है, जैसे कि Johnny Johnny yes papa, eating sugar no papa, telling a lie no papa, open your mouth हा हा हा। तो यहाँ पर क्या होता है कि लय होता है, तुकबंदी होता है। यहाँ पर व्याकरण के नियमों को काव्य के माध्यम से नहीं बताया जा सकता। क्यों नहीं बताया जा सकता? क्योंकि यहाँ पर जबरदस्ती के शब्दों को फिट किया जाता है लास्ट में तुक बनने के लिए, और वहां पर व्याकरणिक तौर पर देखेंगे तो हो सकता है कि वो व्याकरणिक तौर पर सही नहीं है, यानी कि कहीं ना कहीं व्याकरण काव्य के माध्यम से, पोएट्री के माध्यम से बच्चों को नहीं बताया जा सकता। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला दिया गया है व्याकरणम पाठयुतम काव्यम प्रयुक्तयम। कहा जा रहा है कि ग्रामर पढ़ाने के लिए कविता का प्रयोग करना चाहिए, तो ये विकल्प निगेटिव हो गया क्योंकि कविता के माध्यम से बच्चे को ग्रामर नहीं पढ़ाया जा सकता। दूसरा देखिए, काव्यम समीक्षार्थम प्रसन्नतार्थम मनोरंजनार्थम च भवति, यानी कि कहा जा रहा है कि कविता जो होता है वो समीक्षा करने के लिए, प्रसन्नता के लिए और मनोरंजन करने के लिए होता है। बिल्कुल सही बात है, बच्चे कविता को लय में पढ़ करके आनंदित होते हैं। विकल्प सही है, हमारा उत्तर होगा। तीसरा देखिए, भाषा शिक्षणार्थम काव्यम निवेशः अस्ति, यानी कि भाषा सीखने में काव्य निवेश का काम करता है। बिल्कुल सही बात है। देखिए, भले ही उसको व्याकरण नहीं सिखाया जा सकता, लेकिन शब्दावली तो बच्चे नए नए शब्दों को तो जान ही रहे हैं। जॉनी जॉनी यस पापा, कम से कम वो यस नए वर्ड को तो जाना। Eating sugar no papa, eating मतलब खाना होता है, शुगर मीन्स चीनी होता है, कम से कम नए शब्दों को तो जाना। यानी कि भाषा के बारे में जो सबसे सूक्ष्मतम इकाई होती है वर्ण, अल्फाबेट, उससे मिलकर के जो शब्द बन रहे हैं जो कि सार्थक इकाई मानी जाती है, क्योंकि वर्णों का अपना कोई अलग से तो अर्थ है नहीं, लेकिन सार्थक अर्थ के तौर पर हम लोग सबसे सूक्ष्मतम इकाई को शब्द के तौर पर देखते हैं। तो कम से कम नए सार्थक शब्दों को सुनने में तो बच्चे को समझने में तो निवेश मिल रहा है ना, तो ये कहीं ना कहीं नए शब्दों को सीखने में बच्चों को मदद करेगा। और शब्द डायरेक्टली भाषा से संबंधित है, इसलिए ये जो काव्य है, कविता है, इससे नए भाषा को सीखने में मदद मिलती है। विकल्प बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर होगा। तीसरा, चौथा देखिए, काव्यम सौंदर्य बोधम समीक्षात्मक चिंतनम च वर्धयति। कहा जा रहा है कि एक तरीके से जो काव्य है, जो कविता है, वो क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ावा देता है। बिल्कुल सही बात है। सौंदर्य बोध यानी कि एक तरीके से मतलब कि जिस प्रकार से कविता पढ़ करके बच्चा किस प्रकार से कल्पना में खो जाता है कि काव्य के जो रचयिता होते हैं उनके द्वारा जो कुछ भी उनको एक कल्पना की दुनिया में ले जाया जाता है उसी सौंदर्य बोध में बच्चा खो जाता है और कहीं ना कहीं बच्चा क्रिटिकल थिंकिंग कर सकता है क्योंकि चीज़ें उसके सामने नहीं होती हैं, बावजूद इसके वो उनके बारे में कल्पना करने लगता है। जैसे कि कविता में होता है कि भौरों का एक शहर है, उसमें ये सभी चीज़ें हो रही हैं, तो बच्चा प्रत्यक्ष तौर पर भौरा थोड़ी देख रहा है, प्रत्यक्ष तौर पर वो शहर थोड़ी देख रहा है, लेकिन क्रिटिकल थिंकिंग तो कर पाता है ना, विचार कर पाता है, चिंतन कर पाता है। तो ये भी बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर होगा, यानी कि बी सी डी बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो गया। देखिए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है, बी सी डी इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था संज्ञानात्मक उत्कृष्ट भाषा दक्षता, जिसे अंग्रेजी में cognitively advanced language proficiency C A L P कहा जाता है, इसका अर्थ क्या है? तो सी ए एल पी का मतलब ये होता है, इसका फुल फॉर्म होता है कॉग्निटिव एडवांस्ड लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। इसका एक और फुल फॉर्म होता है कॉग्निटिव एकेडमिक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। कई जगह आपको एडवांस दिखेगा, कई जगह आपको एकेडमिक दिखेगा, यानी कि जो उच्च स्तर की जो भाषा शैली होती है जो कि रिटर्न में यूज की जाती है उसे ही हम लोग सी ए एल पी कहते हैं, यानी औपचारिक भाषा जो कि लिखित के तौर पर यूज की जाती है, यानी किताबों की जो भाषा है उसे हम लोग सी ए एल पी बोलते हैं। दिए गए विकल्प में देखिए चौथा दिया गया काव्य शास्त्रीय शास्त्रीयत्यभ्य भाषा प्रयोज्यते, यानी कि काव्य और शास्त्रों में, काव्य और शास्त्रों में जो भाषा का प्रयोग किया गया है उसकी बात की जा रही है। तो देखिए काव्य में पोएटिक डिवाइस की बात की जा रही है। पोएटिक डिवाइस का मतलब क्या होता है? देखिए काव्य में जो हम मौखिक तौर पर जो हम लोग शायरी करते हैं वो भी आता है, वो भी काव्य का पार्ट है, लेकिन वो शायरी जो होता है वो औपचारिक भाषा नहीं होती। कई बार आप लोग देखते होंगे कि शायरी में एक तरीके से महिलाओं पर व्यंग्य किया जाता है, पुरुषों पर व्यंग्य किया जाता है, वैवाहिक जीवन पर व्यंग्य किया जाता है, प्रेमी युगल के ऊपर व्यंग्य किया जाता है, तो उसे औपचारिक भाषा के तौर पर नहीं देख सकते, क्योंकि ये एक तो रिटर्न होना चाहिए और दूसरा शायरी में आप अनौपचारिक भाषा का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन जो सी ए एल पी होता है वो औपचारिक भाषा से जुड़ा हुआ है, विकल्प गलत हो गया। देखिए थोड़ा सा आप डीपली समझ लीजिए, एक होता है सी ए एल पी, दूसरा होता है B I C S. B I C S का फुल फॉर्म होता है बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल, यानी कि जो हम लोग अनौपचारिक तरीके से भाषा को यूज करने का हमारे पास कौशल है वो बी आई सी एस होता है, अनौपचारिक भाषा से जो जुड़ा होगा। और जो औपचारिक भाषा से जुड़ा होगा यानी किताब की भाषा से जुड़ा होगा जो कि उच्च संज्ञानात्मक विषय की बात करेगा, वो हमारा सी ए एल पी होगा, यानी औपचारिक भाषा को यूज करने का कौशल सी ए एल पी है और अनौपचारिक भाषा को यूज करने का कौशल बी आई सी एस है। इसी को ध्यान में रखकर के उत्तर ढूंढेंगे। तीसरा दिया गया संप्रेषणात्मक भाषा योग्यता, संप्रेषण करने में यानी कम्युनिकेशन करने में, इंटरेक्शन करने में, तो जब हम लोग अपने मित्रों से, दोस्तों से बातचीत कर रहे होते हैं तो उस भाषा को यूज करने का जो कौशल है वो बी आई सी एस से जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि जब हम लोग दोस्तों से बातचीत करते हैं तो अनौपचारिक भाषा का प्रयोग करते हैं, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा।
दूसरा देखिए, दैनिक तत्कालिक हियर एंड नाउ संप्रेषणाय भाषा प्रयुज्यते, यानी कि दैनिक बोलचाल में जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है उसके बारे में बोला जा रहा है। तो दैनिक बोलचाल की भाषा अनौपचारिक भाषा का प्रयोग कर, हम लोग करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में, घर में हम लोग अनौपचारिक भाषा का ही तो प्रयोग कर रहे हैं। ये विकल्प भी निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, जटिलाः सूक्ष्म विचाराश्च सूक्ष्म भाषा माध्यमेन संप्रेषयन्ते, यानी कि देखिए जटिल की बात की गई है, वहीं यहां पर एडवांस की बात किया गया था, यानी कि एक तरीके से संज्ञानात्मक तौर पर जटिल और एक तरीके से औपचारिक भाषा की जो बात की जाती है उसको यूज करने का जो कौशल होता है, जो किताबों की भाषा होती है, उसे ही हम लोग सीएलपी के तौर पर देखते हैं। विकल्प नंबर एक यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, साहित्यिक पाठ विषयस्य पठने स्वतः बोध स्वतः शोध ह्यूरिस्टिक प्रणाली अस्ति, यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि साहित्य पाठ के संदर्भ में स्वतः शोध यानी खुद से ढूंढना, अन्वेषण करना, खोज करना, अनुमान लगाना ह्यूरिस्टिक प्रणाली क्या है। तो जब बच्चा खुद से अनुमान लगा करके किसी खुद से शोध करता है, सर्च करता है, उसे हम लोग ह्यूरिस्टिक विधि कहते हैं। इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथा दिया गया कथायाः पात्राणाम परस्परम विमर्शम, यानी कि कथा के जो पात्र हैं उसका परस्पर विमर्श यानी इंटरेक्शन की बात की जा रही है। तो इसमें कुछ भी नया खोजने की बात नहीं है, विकल्प गलत हो गया। तीसरा देखिए, कथाया समीक्षात्मक विश्लेषणम, यहां पर भी केवल विश्लेषण किया जा रहा है, कुछ भी स्वतः शोध का मतलब होता है कि अनुमान लगाना, खोज करना, तो यहां पर अनुमान नहीं लगाया गया है, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, साहित्य साहित्यिक लेखम भिन्न प्रकारेण पुनः लेखनम, तो ये लिखने से संबंधित है, कुछ भी नया एक तरीके से अनुमान लगाने से संबंधित नहीं है, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, समस्यायाः समाधेन घटनानाम विचारणाम च पूर्वानुमानम, पूर्वानुमान यानी कि अनुमान लगाने की यहां पर बात की गई है। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रमाणिक सामग्री भवती। प्रमाणिक सामग्री क्या होता है, इसको ध्यान से समझ लीजिए। जैसे बच्चे जिस परिवेश में रह रहे हैं उस परिवेश की भाषा से जुड़ा हुआ आ, कोई भी सामग्री होगा जो कि बच्चे के परिवेश से जुड़ा हुआ है। मतलब कि जैसे कोई भी एक खाने की वस्तु है तो उस वस्तु का नाम बच्चे के परिवेश में कुछ अलग होगा और वही डिश का नाम चाइना में कुछ अलग हो सकता है। तो बच्चे के परिवेश से जुड़ा हुआ जो नाम है वो उसके लिए प्रमाणिक सामग्री के तौर पर काम करेगा। जैसे कि बच्चे के, बच्चा जिस इन्वायरमेंट में रहता है उन, उस इन्वायरमेंट में कोई रेस्टोरेंट है, कोई ढाबा है, तो वहाँ का जो मेनू कार्ड है वहाँ की खाने के वस्तु को बच्चे के सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से जोड़ करके ही मेनू कार्ड में लिखा होगा। अब चाइना में वही डिश बनता है तो वहां के नाम को यहाँ बच्चे के परिवेश में नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि वो डिश बच्चे के लिए बनाई जा रही है, यानी उस स्थान विशेष से जुड़े लोगों के लिए बनाई जा रही है। तो उस स्थान विशेष में जिस भाषा का प्रयोग किया जा रहा होगा, जिस सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, जिस सांस्कृतिक भाषा, जिस कल्चरल लैंग्वेज की बात की जा रही होगी, उसी के बारे में लिखा जाएगा। ठीक है, तो प्रमाणिक सामग्री का मतलब क्या हो गया, जो बच्चे के स्थानीय परिवेश की बात करेगा और उसकी भाषा की बात करेगा। ऑप्शन नंबर एक से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि पाठ्य पुस्तक लेखे लेखके लिखितः कश्चिदपि लेखा, यानी पाठ्य पुस्तक के लेखक के द्वारा लिखा गया कोई लेख, तो ये हमारा उत्तर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें कहीं भी ये मेंशन नहीं किया गया कि बच्चे के सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से जुड़े हुई भाषा की बात की जा रही है अथवा नहीं की जा रही है। कोई लेखक चाइना का भी हो सकता है, कोई लेखक अमेरिका का भी हो सकता है, तो वहां का जो लेखक है वो वहां की लैंग्वेज का यूज कर रहा होगा। अब बच्चे के स्थानीय लैंग्वेज की बात ही नहीं हो रही है, विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, का अपि सामग्री यथा पाठ लेख श्रवण पाठ्यम दृश्य पाठ्यम पदार्थम या परिवर्तित रूपे स्वाभाविक भाषायाम संदर्भे च निर्मीयते लिख्यते वा, यानी कि यह कहा जा रहा है कि कोई भी टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो और ऑब्जेक्ट जो कि एक तरीके से डेवलप किया गया है और लिखा गया है बच्चे की भाषा में कन्वर्ट करने के सेंस में। जैसे देखिए, मान लीजिए कि चाइना भाषा में कोई कुछ लिखा गया था चाइनीज भाषा में, अब उसको कन्वर्ट किया गया है बच्चे की भाषा में, तो यहां पर इसे प्रमाणिक नहीं माना जा सकता, क्योंकि प्रामाणिकता का मतलब यह होता है कि उस बच्चे के भाषा में कन्वर्ट ना किया गया हो, बल्कि उसी भाषा में ही हो। जैसे कि मान लीजिए कोई एक मूवी आप देखते हैं, जैसे कि हॉलीवुड का कोई मूवी देख रहे हैं, जब उसको ट्रांसलेट किया जाता है तो बिल्कुल एग्जैक्ट वो इमोशंस नहीं आ पाते हैं जो कि हॉलीवुड में जो कम, कम्युनिकेट करने की कोशिश की जाती है। या फिर आप ऐसे ही समझ लीजिए, आपने बाहुबली मूवी देखी होगी, आपने पुष्पा मूवी देखी होगी, तो उसमें कई इमोशंस ऐसे होते हैं जो कि जिस लैंग्वेज में उस मूवी को बनाया गया है उसी लैंग्वेज में वो ज़्यादा अच्छे से कन्वे कर पाएगा उस इमोशन को। जब हिंदी में हम लोग उसको डब करते हैं तो कहीं ना कहीं उसका जो मेन इमोशंस है वो कम हो जाता है। यही बोला गया है कि जब यहां पर बच्चे की मातृभाषा में बच्चे के संदर्भ में परिवर्तित किया जाएगा तो निश्चित तौर पर यह उसके लिए प्रमाणिक नहीं रह जाएगा, क्योंकि कन्वर्ट नहीं होना चाहिए बल्कि बच्चे की भाषा में ही होना चाहिए। तो ये भी विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए क्या कहा जा रहा है, कश्चिदपि पाठ्यलेखः सह साहित्यिक लेखक कविभिश्च लिख्यते, यानी कि कहा जा रहा है कि कोई भी लेख जिसे क्रिएट किया गया है और लिखा गया है आ, किसी लेखक के द्वारा या फिर किसी पोएट के द्वारा, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा, क्योंकि यहां पर बच्चे की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, उसकी सांस्कृतिक भाषा की बात ही नहीं की जा रही है, विकल्प निगेटिव हो गया। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, का अपि सामग्री यथा पाठ्य लेखः श्रवणम श्रवण पाठ्यम दृश्य पाठ्यम पदार्थ या स्वाभाविक भाषायाम संदर्भे च निर्मीयते लिख्यते वा, यानी कि यहां पर यह बोला जा रहा है कि कोई भी एक पाठ लेख या फिर ऑडियो या फिर वीडियो जो कि बच्चे की स्वाभाविक भाषा, अब बच्चे की स्वाभाविक भाषा क्या होती है, उसका मदर टंग जो वो अपने परिवेश में देख रहा है, यानी कि उसके परिवेश से जुड़ी हुई भाषा की बात की जा रही है और उसके संदर्भ में बात की जा रही है, उसमें निर्मित की गई है या फिर लिखी गई है, तो इसे ही हम लोग प्रमाणिक सामग्री के तौर पर देखते हैं। विकल्प नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, छात्रस्य संप्रेषणात्मक योग्यताम मूल्यांकनाय निम्नेषु कह सर्वोत्तम मूल्यांकन प्रयोग, यानी कि हमसे यह कहा जा रहा है कि बच्चे की संप्रेषणात्मक योग्यता यानी कि कम्युनिकेशन स्किल का मूल्यांकन करने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सबसे उपयुक्त मूल्यांकन विधि है। पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि चित्र पुस्तकात कस्यापि दृश्यस्य वर्णनम, यानी कि बच्चों के किताब में से किसी एक चित्र का वर्णन करने के संदर्भ में, तो ये विकल्प नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि प्रश्न हमसे क्या बोला गया है, संप्रेषण की योग्यता का मूल्यांकन करना है, बच्चे कितना कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। तो कम्युनिकेशन स्किल को जांचने के लिए बच्चे को नेचुरल एनवायरनमेंट में कम्युनिकेशन के माध्यम से ही जांचा जा सकता है, यानी बच्चे जब इंटरेक्शन करेंगे एक दूसरे से तभी उसके कम्युनिकेशन स्किल के बारे में जाना जा सकता है। अब यहां पर किताब से किसी चित्र का वर्णन करने के संदर्भ में हो सकता है कि बच्चा उस चित्र को पहले देखा हो और उस चित्र के बारे में जानता हो, तब उस समय वो नेचुरल एनवायरनमेंट में कम्युनिकेट नहीं कर रहा है। नेचुरल एनवायरनमेंट में कम्युनिकेट तब होगा जब बच्चा किसी दूसरे बच्चे से बातचीत करेगा, तभी उसका संप्रेषणात्मक कौशल जांचा जा सकता है। और वैसे भी ये चित्र को पढ़ करके कहीं ना कहीं चित्र पठन की बात की जा रही है, विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, दत्त परिस्थिति तो भाषण लेखनम, यानी कि कहा जा रहा है कि एक दिए गए सिचुएशन में स्पीच लिखने की बात की जा रही है, तो लिखना कहीं ना कहीं ये विकल्प निगेटिव है। क्यों निगेटिव है? क्योंकि भाषा के जो चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, उसमें केवल लेखन की बात कर रहा था, विकल्प निगेटिव हो गया। तीसरा देखिए, श्रवण, श्रवण पाठस्य श्रवणम तस्य विषय मौखिक प्रतिक्रिया, यानी कि ये कहा जा रहा है कि एक ऑडियो टेक्स्ट को सुनकर और उस पर रिस्पॉन्ड करने के सेंस में, मौखिक तौर पर बोलने के सेंस में है, तो केवल सुनना और बोलने के संदर्भ में है, ये चारों कौशल की बात नहीं कर रहा, विकल्प निगेटिव हो गया। एक ही विकल्प बच्चा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, कस्यामपि भूमिकायाम, यानी कि रोल प्ले नाटक की बात की जा रही है, भूमिका निर्वाह यानी एक रोल प्ले करने की बात की जा रही है। तो बच्चा जब रोल प्ले करता है तो सबसे पहले क्या करता है कि उस नाटक को लिखता है। लिखने के लिए सबसे पहले उसमें लेखन कौशल का विकास, विकास हुआ, उसके बाद से प्रत्येक कैरेक्टर को उसका स्क्रिप्ट दिया जाता है। स्क्रिप्ट जब बच्चा पढ़ेगा तो उससे पठन कौशल का विकास होगा। बच्चा उसके बाद से जब एक कैरेक्टर को प्ले कर रहा है तो वो कुछ बोलता है, बोलना, बोलने से उसके वाचन कौशल का विकास हुआ, और जब अगला कैरेक्टर उसका जवाब देगा, रिस्पॉन्ड करेगा, तो सुन करके बच्चा फिर बोलेगा, यानी सुनने से उसमें श्रवण कौशल का विकास हुआ। रोल प्ले में चारों कौशल को विकसित किया जा सकता है। विकल्प नंबर चार इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब हो जाएगा, क्योंकि बच्चे एक दूसरे से इंटरेक्शन करेंगे तब उसके संप्रेषण योग्यता का मूल्यांकन किया जा सकता है, उनके कम्युनिकेशन स्किल का मूल्यांकन किया जा सकता है। विकल्प नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, शिक्षकेण काव्यम अत्यंतम सावधानतया पाठयितव्यम, यानी कि जो बच्चों को पोएट्री पढ़ाई जाती है वो बहुत सावधानी का कार्य होता है। आगे पढ़िए, निम्नलिखितानाम कथनानाम आधारे समीचितम विकल्पम चिनुत, यानी कि निम्नलिखित कथनों के आधार पर सही विकल्प का चयन कीजिए। पहले विकल्प से शुरुआत कर लेते हैं, क्या कहा जा रहा है? कहा जा रहा है कि शिक्षकेण उचित लयनेन सह उच्च पाठ पठित्वयम, यानी कि जो बच्चे को कविता पढ़ाई जाती है वो उचित इंटोनेशन के साथ, प्रॉपर इंटोनेशन यानी देखिए उचित लय, लय यानी कि इंटोनेशन का मतलब होता है लय में पढ़ना। कभी हम लोग उच्च स्वर में पढ़ते हैं, कभी निम्न स्वर में पढ़ते हैं, इसे ही लय बोला जाता है। और उच्च यानी कि लाउड पढ़ने की बात की जा रही है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। कविता में लय और छंद होते हैं, बच्चे में जो कविता पढ़ाई जाती है उसके अंत में तुकबंदी होती है और उसी को लय में पढ़ने की बात की जा रही है, तो ये तो बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर होगा। दूसरा देखिए, शिक्षकेण कठिन शब्दानाम प्रति शब्दम अर्थः प्रकाश ताम, यानी कि कहा जा रहा है कि शिक्षक को कठिन शब्दों के प्रत्येक कठिन शब्द का अर्थ बताना चाहिए, उस पर प्रकाश डालना चाहिए। तो ये विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि बच्चे को वर्ड बाय वर्ड मीनिंग बताना हमारा लक्ष्य नहीं है। बच्चे को कविता में पढ़ करके आनंद आए, ये हमारा लक्ष्य होना चाहिए। और अगर बच्चे को शब्द बाय शब्द हम लोग बताने लगेंगे तो बच्चे को अपने स्तर पर अन्वेषण करने या फिर खोज करने का कोई भी मौका मिलेगा ही नहीं, क्योंकि प्रत्येक शब्द का हम अर्थ नहीं बता सकते। क्योंकि आज हम लोग संरचनावाद की बात करते हैं, बच्चे बिल्कुल निष्क्रिय हो जाएंगे। अगर वर्ड बाय वर्ड हम ही लोग बताएंगे तो फिर बच्चे अपने स्तर पर ज्ञान का निर्माण कैसे करेंगे। इसलिए वर्ड बाय वर्ड अर्थ नहीं बताना चाहिए। और इससे बच्चे को एक और फायदा होगा कि पूरे संदर्भ में उस पर्टिकुलर शब्द का अर्थ क्या होगा अनुमान लगा सकेगा बच्चा, यानी ह्यूरिस्टिक मेथड के माध्यम से जो बच्चा एक अनुमान के तहत अपने ज्ञान का निर्माण करता है, वो अगर शब्द बाय शब्द टीचर के द्वारा बताया जाएगा तो वो नहीं किया जा सकता। विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, शिक्षकस्य स्वरे तथा मुखे भावनाम अभिव्यक्ति भवेत, यानी कहा जा रहा है कि शिक्षक स्वर के माध्यम से यानी अपने मुख के माध्यम से और मुख्य भावना यानी कि भाव भंगिमा की बात की जा रही है, चेहरे के एक्सप्रेशंस के माध्यम से कहा जा रहा है कि कविता को एक्सप्रेस करे। बिल्कुल सही बात है। हम लोग टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स पढ़ते हैं, उसका मतलब क्या होता है कि जो कुछ भी बच्चे के कविता को बोल करके बताया जा रहा है अपने बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से, अपने चेहरे के एक्सप्रेशंस के माध्यम से उसे भी कम्युनिकेट किया जाता है, ताकि बच्चा जो थोड़ा श्रवण बाधित है, जो सुन नहीं सकता, कम से कम हमारे चेहरे के एक्सप्रेशन और हमारे बॉडी लैंग्वेज को समझ पाए कि हाँ किस मुद्दे पर बातचीत की जा रही है। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर होगा। चौथा देखिए, छात्राणाम बोधार्थम शिक्षकेण प्रथा प्रश्ना प्रष्टव्याः, यानी कि छात्र समझ पा रहे हैं या नहीं, इसको जानने के लिए शिक्षक को प्रश्न पूछना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सतत और व्यापक मूल्यांकन की बात करता है, यानी जब बच्चे को कोई गतिविधि कराई जा रही है या फिर कोई भी शिक्षण कराया जा रहा है तो उसी दौरान बच्चे का मूल्यांकन होना चाहिए। अब बच्चे का मूल्यांकन होगा कैसे कविता में, तो प्रश्न पूछ करके ही होगा कि क्या आपको प्रश्न समझ, मतलब कविता में समझ में आया। अगर कविता में किसी का जिक्र किया गया होगा तो उसके बारे में पूछा जा सकता है कि ऐसा क्यों किया जा रहा था। तो अगर बच्चा बता ले रहा है यानी बच्चे को कविता समझ में आ गया, यानी ये कहीं ना कहीं बच्चे से फीडबैक लिया जा रहा है कि उनको समझ में आया अथवा नहीं। तो ये भी बात बिल्कुल सही है राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार, यानी कि ए सी और डी विकल्प इसका सही है। ऑप्शन नंबर एक में बात की गई है, देखिए ए सी डी सत्यानी संति, यानी option number A C D बिल्कुल सही जवाब है। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखिते कथने पठत तदा समुचितम विकल्पम चिनुत। निम्नलिखित कथन को पढ़िए और उसके बाद से उचित यानी कि अप्रोप्रिएट विकल्प को चुनिए। चलिए पहले स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट कहा जा रहा है, वस्तुतः काव्यम सशक्त भावनानाम आकस्मिक प्रवाह वेग अस्ति, यानी कि कहा जा रहा है कि कविता को पढ़ करके, काव्य को पढ़ करके अचानक से सशक्त भावना यानी कि हमारे इमोशंस जनरेट होते हैं, प्रवाहित होने लगते हैं। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि बच्चे को पढ़ करके आनंद आता है कविता पढ़ करके, ठीक है, कविता पढ़ करके बच्चे को आनंद आता है और आनंद आने की वजह से उसमें इमोशंस जनरेट होगा। बच्चा जब खुशी की मुद्रा में रहता है तो उसके अंदर कौन सा खुशी वाला इमोशन जनरेट हो रहा है। बच्चा जब किसी कविता को पढ़ करके अगर दुख महसूस कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसमें दुखी वाला इमोशन जनरेट हो रहा है, यानी आकस्मिक अचानक से इमोशन जनरेट होते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर होगा। दूसरा देखिए क्या कहा जा रहा है कि काव्येन काव्येन नातु भाषायाः ज्ञानम विकासयते, यानी कि काव्य के माध्यम से ना तो भाषा के ज्ञान को विकसित किया जा सकता है, ना संरचन संरचनात्मक अभ्यास कार्यते। संरचनात्मक यानी कि स्ट्रक्चर की बात की जा रही है। भाषा का जो स्ट्रक्चर होता है, जैसे जैसे कि इंग्लिश का मैं स्ट्रक्चर बताऊं, subject plus helping verb plus main verb plus object, ये भाषा का स्ट्रक्चर है अंग्रेजी में। तो काव्य में इस स्ट्रक्चर का प्रयोग नहीं किया जाता है, ये बात तो बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। देखिए कहा जा रहा है कि न च संरचनात्मक अभ्यास कार्यते, ये तो बात यहां तक सही है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि काव्येन ना तो भाषायाम ज्ञानम विकसते, यानी कि कहा जा रहा है कि काव्य के माध्यम से भाषा के ज्ञान को विकसित नहीं किया जा सकता, तो ये विकल्प निगेटिव है। यहां आधा पार्ट तो सही था लेकिन आधा पार्ट निगेटिव है। क्यों निगेटिव है, ध्यान से समझिएगा। देखिए काव्येन ना तो भाषायाः ज्ञानम विकासयते, ये विकल्प, ये पार्ट इसका निगेटिव है। कैसे? ये कह रहा है कि काव्य के माध्यम से भाषा के ज्ञान का विकास नहीं किया जा सकता, ये विकल्प निगेटिव है। भले आप काव्य के माध्यम से यानी कविता के माध्यम से बच्चे को ग्रामर नहीं पता बता सकते, स्ट्रक्चर नहीं बता सकते, लेकिन काव्य के माध्यम से बच्चे कम से कम कुछ शब्दों को तो जानेंगे। जैसे कि एक आ, मैं यहाँ पर कविता बता रहा हूँ, पोएम बता रहा हूँ, Johnny Johnny yes papa, eating sugar no papa, telling a lie no papa, open your mouth हा हा हा। तो कम से कम यहां पर बच्चा शुगर के बारे में तो जानेगा कि चीनी को शुगर कहा जाता है। कम से कम बच्चा ओपन your mouth से माउथ मुंह को तो जानेगा। कम से कम बच्चा ओपन का मतलब तो जानेगा कि खोलना होता है। ये सभी शब्दों के बारे में बच्चे जानेंगे, वोकैबुलरी उनकी बढ़ रही है और वोकैबुलरी सीधे भाषा से जुड़ा हुआ है। यानी बच्चे भले ही स्ट्रक्चर को नहीं पढ़ सकते हैं कविता के माध्यम से, लेकिन भाषा के तौर पर उनको कुछ ना कुछ इनपुट मिलता है भाषा को सीखने के संदर्भ में। इसलिए यह विकल्प सही तौर पर देखा जाएगा, क्योंकि आधा पार्ट निगेटिव था, आधा पार्ट पॉजिटिव है, तो पूरी तरीके से हम इसे निगेटिव नहीं मान सकते। इसलिए यह विकल्प कहीं ना कहीं गलत है। ये विकल्प गलत है क्योंकि इससे, इसके माध्यम से यह कहा जा रहा था कि काव्य के माध्यम से ना तो भाषा के ज्ञान को विकसित किया जा सकता और ना ही संरचना का अभ्यास किया जा सकता है। तो ये तो गलत, ये तो सही है कि नहीं किया जा सकता स्ट्रक्चर का, लेकिन भाषा के के ज्ञान को विकसित किया जा सकता है काव्य के माध्यम से, और ये विकल्प निगेटिव कह रहा था, इसलिए विकल्प निगेटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। ठीक है, चलिए, तो यहां पर ए सही है और बी गलत है। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है ए सत्यम अस्ति तथा बी असत्यम अस्ति, विकल्प नंबर टू यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखितेषु किम काव्यस्य अनिवार्यः अवयवः नास्ति, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा काव्य का यानी कविता का अनिवार्य अंग नहीं है, अवयव नहीं है। निगेटिव सेंस में पूछा गया, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। पहला विकल्प दिया गया है सुंदर भावाह तथा कल्पना, यानी कि सुंदर भाव और कल्पना की बात की जा रही है। तो निश्चित तौर पर जो कविता होता है उसको पढ़ करके बच्चे को आनंद आता है, यानी भाव तो उसमें होता है, साथ ही साथ बच्चे कविता में खो जाते हैं। जैसे कि आ, किसी भौरे की कहानी सुनाई जा रही है कविता के माध्यम से, या फिर कुछ भी कहा जा रहा है, प्रकृति के का चित्रण किया जा रहा है, तो वो कल्पना करने लगते हैं बच्चे, यानी ये बिल्कुल पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। दूसरा दिया गया लय, लयात्मक भाषा अथवा छंद, तो छंद और लय ये कविता के पार्ट हैं, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा। अलंकाराम प्रयोग, यानी अलंकार का प्रयोग करने की बात की जा रही है, ये भी कविता में अलंकार का प्रयोग होता है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं होगा, अवयव होता है इसलिए उत्तर नहीं होगा। ठीक है, एक ही विकल्प बचा व्याकरणात्मक संरचना, यानी कि बोला जा रहा है कि ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर की बात की जा रही है, तो ये काव्य में नहीं होता है। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूं कि सिंपल सेंटेंस का स्ट्रक्चर इंग्लिश में, तो subject plus helping verb plus main verb plus object, ये इसका स्ट्रक्चर होता है। लेकिन कविता में, काव्य में इस प्रकार का कोई भी स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि काव्य में यह इंपॉर्टेंट है कि अंत में तुकांत वाले शब्द हैं जिससे बच्चे को पढ़ने में आनंद आए, वहां पर आनंद इंपॉर्टेंट होता है। भाषा का स्ट्रक्चर कविता के माध्यम से, काव्य के माध्यम से नहीं पढ़ाया जाता है, इसलिए ये काव्य का अंग नहीं होता है, इसलिए व्याकरणात्मक संरचना इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा, क्योंकि ये निगेटिव था और प्रश्न भी हमसे निगेटिव सेंस में पूछा गया था। विकल्प नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखितेषु किम कथनम असत्यम अस्ति, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, निगेटिव वाला हमसे पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि ध्वनि विज्ञानस्य संबंधः भाषायाः ध्वनि प्रतिमानः अस्ति, यानी कि ध्वनि विज्ञान का संबंध ध्वनि के प्रतिमान से है, तो ये बात बिल्कुल सही है, पॉजिटिव है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। अशुद्ध स्वरः संयुक्ताक्षरः कथ्यते कथ्यन्ते, यानी कि जो अशुद्ध स्वर होते हैं, अशुद्ध स्वर का मतलब कि जो दो स्वरों से मिलकर के बने हुए हैं, ठीक है, उसे संयुक्ताक्षर कहते हैं, संयुक्त स्वर कहते हैं। ये भी बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, पंच स्वरः संति या विशंति ध्वनिम उत्पादयन्ति, यानी कि यह कहा जा रहा है कि पांच स्वर मिलकर के बीस ध्वनियों को उत्पन्न करते हैं। तो ये भी बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। चौथा देखिए, कहा जा रहा है कि आंग्ल भाषायाम, देखिए ये अंग्रेजी के हिसाब से प्रश्न पूछा गया है। अंग्रेजी में जैसे आपके पांच स्वर होते हैं, पांच वॉवेल होते हैं, उनसे 20 ध्वनियां उत्पादित की जाती हैं, उसके सेंस में ये था, तो ये पॉजिटिव था अंग्रेजी के सेंस में, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा। क्योंकि सीटेट की परीक्षा में आप देखेंगे कि जो प्रश्न इंग्लिश में पूछे गए थे हूबहू संस्कृत में दे दिए गए थे, तो कई बार इनके द्वारा इतना मतलब एक तरीके से कॉपी पेस्ट किया गया है कि प्रश्न संस्कृत में पूछे जा रहे हैं या फिर इंग्लिश में पूछे जा रहे हैं, इसका भी उन्होंने सीबीएसई बोर्ड ने ध्यान नहीं रखा था। इस वजह से ये प्रश्न इंग्लिश के हिसाब से, क्योंकि इंग्लिश में पांच वॉवेल होते हैं और उन्हीं पांचों वॉवेल से मिलकर के बीस ध्वनियां उत्पन्न होती है, उसके सेंस में था, तो ये पॉजिटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, आंग्ल भाषायाम चत्वारः नासिक्याः सन्ति। देखिए आंग्ल भाषा अंग्रेजी भाषा को कहते हैं, जबकि प्रश्न हम संस्कृत का हल कर रहे हैं, तो इसमें तो संस्कृत से रिलेटेड प्रश्न पूछना चाहिए, लेकिन ये सीबीएसई बोर्ड की लापरवाही कही जाएगी कि उनके द्वारा इंग्लिश के हूबहू शब्द प्रश्नों को केवल ट्रांसलेट करके संस्कृत में दे दिया गया था। तो आंग्ल भाषा अंग्रेजी भाषा को कहते हैं, यानी कहा जा रहा है कि इंग्लिश में चार नासिक्य जिसे नेजल कहते हैं वो होता है, तो ये विकल्प गलत है। अंग्रेजी में चार नहीं बल्कि तीन नासिक्य होते हैं, तो ये विकल्प गलत है, चूंकि हमसे गलत वाला ही पूछा गया था, ऑप्शन नंबर चार यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, संस्कृत भाषां पाठयन शिक्षकः अपेक्षां ना करोति यत छात्रः, यानी कि कहा जा रहा है कि संस्कृत भाषा के टीचिंग में शिक्षक निम्नलिखित में से छात्रों से क्या अपेक्षा नहीं करता है, यानी निगेटिव सेंस में हमसे प्रश्न पूछा गया, इसी को ध्यान में रख करके उत्तर ढूंढेंगे। चौथे विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि संबोधनानाम प्रार्थनानाम अभिवादन ना दीनाम च उत्तरम संस्कृत भाषायाः ददात, यानी कि बच्चे एक तरीके से रिस्पॉन्ड करने में, रिक्वेस्ट करने में और ग्रीटिंग में ये में संस्कृत भाषा का प्रयोग करें तो ये बिल्कुल सही है, क्योंकि संस्कृत भाषा को जहां तक बच्चे को सिखाया जा रहा है उसका लक्ष्य है कि बच्चे उस लैंग्वेज का उपयोग कर पाए कम्युनिकेट करने में, यानी इंटरेक्शन करने में। तो ये तो बात बिल्कुल सही है, हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। तीसरा देखिए, समुचित विराम चिन्हानान शुद्ध अक्षराणाम प्रयोगम कृत्वा संस्कृत भाषां पाठनीयम संगतिपूर्णा च लिखते, यानी कि कहा जा रहा है कि एक तरीके से प्रॉपर पंक्चुएशन जो होते हैं और स्पेलिंग जो होती है उसके लिखने के संदर्भ में कहा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए ये भी हमारा पॉजिटिव सेंस में है, इसलिए हमारा उत्तर नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि देखिए संस्कृत भाषा को टारगेट लैंग्वेज के तौर पर सिखाया जा रहा है। टारगेट लैंग्वेज को सिखाने का मतलब ये होता है कि बच्चे एक तरीके से व्याकरण के नियमों को सीखे। अब व्याकरण का नियम बच्चा सीख रहा है तो उसमें कहीं ना कहीं जो पंक्चुएशन आएगा, क्योंकि विराम चिन्ह की बात की गई थी, पंक्चुएशन जो होते हैं वो विराम चिन्ह बोले जाते हैं अंग्रेजी में, यानी बच्चे ग्रामर के अंतर्गत विराम चिन्हों को सीखेंगे और किस प्रकार से एक दूसरे का अभिवादन करना है, good morning, good good afternoon, good evening, और ये सभी बातें बच्चे सीखेंगे संस्कृत में। तो ये तो बात बिल्कुल पॉजिटिव हो गया था, इस वजह से हमारा उत्तर नहीं होगा क्योंकि हमसे निगेटिव वाला पूछा गया था। दूसरा देखिए, संस्कृत भाषा माध्यमेन सरल कथनानी कुर्यात, यानी कि संस्कृत भाषा का प्रयोग करते हुए बच्चे सिंपल स्टेटमेंट को बोल पाए, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। जो लैंग्वेज बच्चा सीख रहा है कम से कम उसमें थोड़े बहुत छोटे मोटे शब्द बना पाए, वाक्य बना पाए, ये उसका उद्देश्य होता है। तो ये भी पॉजिटिव हो गया, हमारा उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, विद्यालय कक्षायाम, यानी विद्यालय की कक्षा में, गृहे यानी घर पर, समाजे यानी समाज में यानी समुदाय में, वा स्वविचारान संस्कृत भाषायाम प्रकटयेत, यानी कि कहा जा रहा है कि विद्यालय में, घर पर, समाज में अपने खुद के विचार संस्कृत भाषा में प्रकट करे। तो अब ये जरूरी नहीं है कि उसके घर के माता-पिता संस्कृत भाषा को जानते हो, हो, हो सकता है कि जिस समुदाय से आता हो वहां पर संस्कृत भाषा ना बोला जाता हो, ना वहां के लोग समझते हो, तो आप उससे संस्कृत में कैसे वार्तालाप कर सकते हैं। यानी कि हमारा उद्देश्य ये है कि बच्चे व्याकरण के नियमों के अंतर्गत संस्कृत में बोलना, लिखना, पढ़ना सब कुछ सीख जाए, लेकिन जहां पर जरूरत है वहीं तो उसका प्रयोग करेगा। जो उससे इंटरेक्शन कर सकता है संस्कृत में उसी से तो करेगा। अब उनके माता-पिता को मान लीजिए संस्कृत नहीं आती है तो कैसे अपने घर पर उस भाषा का प्रयोग करेगा? उनके समाज में लोग अगर संस्कृत भाषा को नहीं जानते तो कैसे वहां पर संस्कृत भाषा का प्रयोग करेगा? तो ये विकल्प निगेटिव है और चूंकि निगेटिव सेंस में हमसे पूछा गया था, ऑप्शन नंबर एक यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। दोस्तों CTET UPPER PRIMARY SANSKRIT PEDAGOGY के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप CTET UPPER PRIMARY और प्राइमरी PREVIOUS YEAR सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सोल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपीटेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।